आज जिस विषय पर हम लोग बात करेंगे वो है संस्कृति और सामाजिक परिवर्तन के संबंधित सिद्धांत। यहाँ पर जब हम लोग सामाजिक परिवर्तन की बात करते हैं और संस्कृति से उसका संबंध या उसका सामाजिक परिवर्तन पर संस्कृति का प्रभाव समझने का प्रयास करते हैं, तो यहाँ पर हमें कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत भी समझने की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर इस संदर्भ में जो सबसे पहले हम लोग जिस सिद्धांत की चर्चा करेंगे वो है सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत। यह सिद्धांत विलियम एफ ऑगबर्न ने दिया है और ऑगबर्न के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपने समाज में कुछ विशेष वस्तुएँ और ज्ञान पैतृक रूप से मिलता है, जैसे विशिष्ट प्रकार का भोजन, वेशभूषा, जीवन शैली, परंपरा, धर्म, प्रथा आदि। इन विशेष वस्तुओं को वो पैतृक रूप से भी प्राप्त करता है और यथासंभव अपने प्रयासों से भी इनमें परिवर्तन लाता है या इन्हीं प्राप्त हुई विशिष्ट प्रकार की वस्तुओं या ज्ञान में अपना संशोधन करके एक नए प्रकार के ज्ञान या किसी नई वस्तु का आविष्कार भी करता है। यहाँ पर ये सभी वस्तुएँ चाहे उससे पैतृक रूप से प्राप्त हुई हों, चाहे उसने उसमें खुद संशोधन करके कोई नई वस्तु को बनाया हो, तो ये सभी वस्तुएँ या ये सभी विशिष्ट वस्तुएँ एक समाज में विशिष्ट रूप से प्राप्त होने वाली वस्तुएँ या ज्ञान व्यक्ति को सामाजिक विरासत के रूप में मिलता है। यहाँ पर ये सभी विशेष वस्तुएँ व्यक्ति की सामाजिक विरासत बन जाती हैं और इस सांस्कृतिक विरासत या सामाजिक विरासत को ऑगबर्न ने संस्कृति या कल्चर की संज्ञा दी है। इस संस्कृति को जो सांस्कृतिक विरासत है, जो संस्कृति के रूप में परिभाषित की गई है ऑगबर्न के द्वारा, इसको ऑगबर्न ने दो भागों में बांटा है। पहला भाग उन्होंने भौतिक संस्कृति के रूप में बताया है और दूसरा भाग अभौतिक संस्कृति के रूप में बताया है। यहाँ पर भौतिक संस्कृति को उन्होंने मटेरियल कल्चर के रूप में परिभाषित किया है और उनके अनुसार ये संस्कृति का वह भाग है जिसमें भौतिक वस्तुएँ सम्मिलित हैं। भौतिक वस्तुएँ मतलब वो वस्तुएँ जिनका दैनिक जीवन में हम लोग प्रयोग करते हैं, जैसे फर्नीचर, घड़ी, मोटर कार, अन्य चीज़ें जैसे फ्रिज है या आपका कोई भी रेलगाड़ी है, ये सब चीज़ें इसमें सम्मिलित हैं। ये सब भौतिक वस्तुएँ जितनी भी हम लोग अपने जीवन में देखते हैं या प्रयोग करते हैं, वो सभी इस भौतिक संस्कृति का भाग है। जो दूसरा भाग बताया है ऑगबर्न ने, वो है अभौतिक संस्कृति। इसको उन्होंने नॉन मटेरियल कल्चर के रूप में परिभाषित किया है। यह संस्कृति का वह भाग है जिसमें धर्म, प्रथा, परंपराएँ, रूढ़ी, विश्वास, भाषा आदि सम्मिलित हैं। अर्थात ये भौतिक रूप से प्राप्त वस्तुएँ नहीं हैं। संस्कृति का यह भाग, अभौतिक भाग, उन चीज़ों को सम्मिलित करता है जो भौतिक रूप से किसी वस्तु के समान हमें नहीं देखने को मिलती हैं। ये मूलतः मानसिक और जो हम लोगों को पैतृक रूप से या प्रदत्त रूप से प्राप्त होती हैं विश्वास, उनको अपने आप में सम्मिलित करता है। इसी कारण इनमें धर्म, प्रथा, परंपरा, रूढ़ी, विश्वास जैसी वस्तुएँ सम्मिलित हैं, विश्वास सम्मिलित हैं, प्रचलन सम्मिलित हैं। यहाँ पर ऑगबर्न के अनुसार संस्कृति के एक भाग में परिवर्तन होने पर दूसरे भाग में भी परिवर्तन होता है। यहाँ पर ऑगबर्न कहते हैं कि ये दोनों भाग जो संस्कृति के हैं, इनमें से किसी भी एक भाग में अगर परिवर्तन होता है तो ये अवश्यंभावी है, ये आवश्यक है कि दूसरे भाग में भी उसकी देखा-देखी परिवर्तन हो। पर यहाँ पर वो कहते हैं कि ये उन दोनों में होने वाले भागों में परिवर्तन जो है, उसमें भौतिक संस्कृति में परिवर्तन सदा ही अभौतिक संस्कृति की तुलना में अधिक तेज गति से होता है। यहाँ पर ऑगबर्न कहते हैं कि दोनों भाग हैं जो संस्कृति के, उनमें में उनमें से किसी भी एक भाग में अगर परिवर्तन होता है तो दूसरे भाग में परिवर्तन होना अवश्यंभावी है, परंतु सामान्यतः या अधिकांशतः या सदैव ही भौतिक संस्कृति में परिवर्तन अभौतिक संस्कृति की संस्कृति में परिवर्तन की अपेक्षा तेज गति से होता है। इसके कारण भौतिक संस्कृति अभौतिक संस्कृति से आगे बढ़ जाती है और इस आगे पीछे होने के कारण जो है एक सांस्कृतिक या सामाजिक असंतुलन की स्थिति पैदा होती है। भौतिक संस्कृति के अभौतिक संस्कृति से आगे निकल जाने की या अभौतिक संस्कृति के भौतिक संस्कृति से पिछड़ जाने की प्रक्रिया को ऑगबर्न ने सांस्कृतिक विलंबना कहा है और इसी कारण इनके इस सिद्धांत का नाम भी सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत है। सांस्कृतिक विलंबना मतलब कैसे संस्कृति का एक भाग दूसरे से विलंबित हो जाता है, देर हो जाती है उसको परिवर्तन होने में। तो इसको स्पष्ट करने वाला सिद्धांत है सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत, जो विलियम एफ ऑगबर्न ने दिया है। यहाँ पर एक समझने की बात यह भी है कि क्यों ऐसा होता है कि जो भौतिक संस्कृति है, वो अभौतिक संस्कृति से आगे निकल जाती है। इसका मूल कारण यह है कि जो भौतिक संस्कृति के तत्व हैं, जो फर्नीचर हैं, जो भौतिक वस्तुएँ हैं, वो बड़ी आसानी से व्यक्ति अपने प्रयोग में लाने लगता है। पहले हम लोग बैलगाड़ी पे चलते थे, पर मोटर कार की उपयोगिता देख करके जिनके पास भी सामर्थ्य था उन लोगों ने मोटर कार खरीद ली। आज हम लोग देखते हैं कि गाँव से आने का पहले सबसे जो उचित साधन था वो रेलगाड़ी या बस हुआ करती थी। परंतु समय के साथ साथ ये देखा गया कि मोटरसाइकिल की जो उपयोगिता है वो अधिक है, वो अधिक सुगम है एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए। बस के लिए बहुत देर इंतज़ार करना पड़ता है, रेलगाड़ी का समय निश्चित नहीं है। तो हम देखते हैं कि जो भौतिक वस्तु है, जो भौतिक संस्कृति का भाग मोटरसाइकिल है, उसको गांव-गांव में प्रत्येक व्यक्ति ने आत्मसात कर लिया है। अगर सामर्थ्य नहीं है तो फाइनेंस करा के उसको अपने पास रखा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं भौतिक संस्कृति की उपयोगिता को देखते हुए व्यक्ति उसे तुरंत आत्मसात करता है। पर जब धर्म, प्रथा, परंपरा की बात आती है तो यहाँ पर व्यक्ति अगर चाहे भी कि समकालीन परिस्थितियों को देखते हुए वो इनमें परिवर्तन करे या नई संस्कृति, नए धर्म को आत्मसात करे, तो यहाँ पर उसका जो सामाजिक पर्यावरण है, जो उसके रिश्तेदार हैं, उसके माता-पिता हैं, उसके बड़े बूढ़े हैं, वो इस कार्य को करने में, करने से उसको रोकते हैं। तो यहाँ पर अभौतिक संस्कृति उतनी जल्दी परिवर्तित नहीं होती है जितनी भौतिक संस्कृति होती है। अभौतिक संस्कृति के साथ एक जो महत्वपूर्ण तथ्य ये भी है कि व्यक्ति के अंदर ये समाजीकरण द्वारा जो अभौतिक संस्कृति के तत्व हैं इतने अंदर तक इनग्रेन कर दिए जाते हैं, इतने अंदर तक उसमें स्थापित कर दिए जाते हैं कि उसकी मानसिकता स्वयं भी इन तत्वों में परिवर्तन के लिए राज़ी नहीं होती है, सहज रूप से तो बिल्कुल नहीं राज़ी होती है। उसके लिए बहुत ज़्यादा उसको समझाना पड़ता है, अपने आप को भी और दूसरों को भी उसको समझाना पड़ता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि अक्सर भौतिक संस्कृति जो है वो अभौतिक संस्कृति से आगे निकल जाती है। इससे सांस्कृतिक विलंबना होती है और इससे समाज में असंतुलन की स्थिति पैदा होती है, जिसे हम लोग एक दूसरे शब्दों में अगर देखना चाहें तो ये परिस्थिति कुछ-कुछ दरखाइम की एनोमी के सिद्धांत से मिलती जुलती है, जो नियमहीनता, जो समाज में नियमहीनता है उसको स्पष्ट करता है। यहाँ पर ऑगबर्न के सिद्धांत की आलोचना भी की गई है। यहाँ पर सबसे पहले सदरलैंड और वुडबर्न तथा पित्रिम सोरोकिन जैसे समाजशास्त्रियों ने इसकी आलोचना करते हुए कहा है कि भौतिक संस्कृति में परिवर्तन सदैव ही अभौतिक संस्कृति में परिवर्तन से पहले हो, ये आवश्यक नहीं है।
इससे उल्टा भी हो सकता है। इसका कारण क्या है कि भौतिक संस्कृति में परिवर्तन आविष्कारों द्वारा होता है और आविष्कार, जो ये आविष्कार हैं, ये अभौतिक संस्कृति के विचारों और ज्ञान पर निर्भर हैं। तो यहाँ सोरोकिन और वुडवर्ड ने जो बात कही है, उन्होंने कहा है कि जब हम लोग भौतिक संस्कृति में परिवर्तन की बात करते हैं तो ये स्मरण रखना पड़ता है कि कहीं ना कहीं इसके पीछे जो मानसिक स्थितियाँ हैं व्यक्ति की, जो उसकी सोच है, उसमें परिवर्तन आवश्यक होता है। और ये सोच ही, ये विचार ही, ये ज्ञान ही, जो ज्ञान, नया ज्ञान, वो साइंटिफिक ज्ञान, वैज्ञानिक ज्ञान अपने आप में आत्मसात कर रहा है, उसके आधार पर ही नए आविष्कार होते हैं। तो यहाँ पर ये देखा जा सकता है कि कहीं ना कहीं अभौतिक संस्कृति भौतिक संस्कृति को निर्धारित कर सकती है और भौतिक संस्कृति से पहले अभौतिक संस्कृति में परिवर्तन आवश्यक हो जाता है। इसके अतिरिक्त जो दूसरी बात आलोचना के रूप में कही जाती है सांस्कृतिक विलंबना के सिद्धांत के संदर्भ में, तो वो है कि अभौतिक संस्कृति भौतिक संस्कृति से पिछड़ी है या नहीं, इसका निर्णय लेना भी बहुत आसान नहीं है, क्योंकि संस्कृति के इन दोनों भागों को नापने के लिए कोई सर्वमान्य पैमाना नहीं है, कोई स्केल नहीं है, कोई मैथमेटिकल टूल नहीं है, कोई गणितीय विधि नहीं है, प्रविधि नहीं है, जिससे ये कंफर्म रूप से बिल्कुल सत्यता से जाँच की जा सके कि भौतिक संस्कृति में परिवर्तन हुआ है और अभौतिक संस्कृति में परिवर्तन नहीं हुआ है, या अभौतिक संस्कृति में परिवर्तन हुआ है और भौतिक संस्कृति में परिवर्तन नहीं हुआ है। तो यहाँ पर कोई सर्वमान्य मानक ना होने के कारण ये निर्धारित करना भी एक व्यक्ति के एक बायस पर आधारित हो जाता है, उसके पूर्वाग्रह पर आधारित हो जाता है कि परिवर्तन किस भाग में हुआ है या नहीं हुआ है। ये दो आलोचनाएँ प्रमुख रूप से सांस्कृतिक विलंबना के सिद्धांत की की जाती है। अब यहाँ पर अगर हम लोग दूसरे सिद्धांत की बात करें जो संस्कृति के प्रभाव को स्पष्ट करता है सांस्कृतिक परिवर्तन पर, तो वो है संस्कृतिकरण का सिद्धांत। संस्कृतिकरण का सिद्धांत प्रसिद्ध भारतीय समाजशास्त्री एम एन श्रीनिवास जी ने प्रस्तुत किया है। डॉक्टर एम एन श्रीनिवास बहुत विख्यात समाजशास्त्री हैं, जिन्होंने इस सिद्धांत को तो बताया ही है, साथ ही उन्होंने जाति और गाँव के संदर्भ में भारतीय जाति व्यवस्था और गाँव के संदर्भ में भी काफ़ी अध्ययन किया और उसमें अपने शोध परिणाम भी प्रस्तुत किए। श्रीनिवास जी के अनुसार संस्कृतिकरण वह प्रक्रिया है जिसमें निम्न जाति के लोग समाजीकरण द्वारा अपने स्तर को, सामाजिक स्तर को ऊँचा करने के लिए उच्च जातियों के रीति रिवाज, धार्मिक कर्मकांडों और जीवन शैली को अपनाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर अगर सरलता से इसको समझने का प्रयास किया जाए, क्या ये सिद्धांत कह रहा है, तो ये सिद्धांत कहता है कि जो समाज में प्रत्येक समाज में प्रत्येक जात जो किसी जा, अन्य जात से नीचे है, तो वो ये प्रयास करती है कि सामाजिक स्तरीकरण में ऊँचा अगर उठना है तो अपने से ऊँची जात का अनुसरण करती है, उसकी जीवन शैली का अनुसरण करने का प्रयास करती है, उसके धार्मिक रीति रिवाजों का अनुसरण करने का प्रयास करती है, जिससे कि वो उनके अनुसार व्यवहार करते हुए ये क्लेम कर सके, ये मांग कर सके कि भाई हम जब इन्हीं की तरह अपना आचरण, जीवन शैली सब अपनाते हैं या हमारी जीवन शैली इन्हीं के समान है, तो हमें भी इन्हीं के समान समाज में उच्च पद, उच्च प्रतिष्ठा प्राप्त हो। यहाँ पर उच्च जातियों के जीवन शैली, रीति रिवाजों का अनुसरण करके नीची या अपेक्षाकृत नीची जातियाँ अपनी सामाजिक स्थिति को ऊँचा बनाने का प्रयास करती हैं। यहाँ पर श्रीनिवास के अनुसार यह प्रक्रिया जनजातियों एवं अन्य सामाजिक समूहों में भी पाई जाती है। इस कारण संस्कृतिकरण जातीय संस्तरण या संरचना में परिवर्तन के साथ ही साथ सामाजिक संस्तरण और संरचना में भी परिवर्तन ला सकता है। यहाँ पर ये कहते हैं कि ये बात जो सबसे बड़ी समझने वाली है कि जो संस्कृतिकरण की प्रक्रिया है, ये केवल जातीय समूहों के संदर्भ में ही देखने को नहीं मिलती है। समय के साथ साथ प्रत्येक समूह में इस भावना को पाया गया है कि जो भी अन्य समूह उससे सामाजिक प्रतिष्ठा या सामाजिक मान सम्मान, सामाजिक दृष्टिकोण में ऊँचा माना जाता है, तो उसकी जीवन शैली का अनुसरण करके वो भी ये दिखा सके कि हम ही समूह के समान हैं, हम भी समूह के समान हैं और इसी कारण हमें भी वो प्रतिष्ठा और मान सम्मान प्राप्त हो। यहाँ पर एफ जी बेली ने एक बहुत प्रसिद्ध समाजशास्त्री हैं, उन्होंने अपनी एक केस स्टडी, एक अध्ययन के द्वारा ये साबित किया कि किस प्रकार आगरा में जाटव समूह ने, जाटी, जाटव जाति समुदाय ने इस प्रकार ऊँची जातियों के जीवन शैली का अनुसरण करके अपनी प्रस्तुति को ऊँचा करने का प्रयास किया था। यह बहुत अच्छा अध्ययन है जिसका अक्सर हम लोग समाजशास्त्र में वर्णन करते हैं।